बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my YouTube channel bilalprogrammer। Friends, आज हम लोग जो है JavaScript के अंदर array का मेथड पढ़ेंगे filter, कि हमारे पास filter क्या है। ये जो रेड वाले मेथड हैं ये हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, पढ़ चुके हैं, और आज हम लोग पढ़ेंगे filter method। बहुत ही आसान और बहुत ही ईजी मेथड है। तो हम लोग इसको पढ़ते हैं। सबसे पहले filter बेसिकली होता है क्या है। Filter इस तरह से होगा कि लाइक आप लोगों ने स्लाइस का मेथड पढ़ा है ना, हम लोगों ने स्लाइस का मेथड जो हम लोगों ने पढ़ा था, स्लाइस क्या होती है कि हमारे पास, मैंने एग्जांपल दी थी आपको ब्रेड की, हमारे पास ब्रेड होती है उनमें से हम लोग कुछ पीस निकाल लेते हैं, डबल रोटी के कुछ स्लाइस निकाल लेते हैं। अब हमारे पास क्या होता है कि filter क्या काम करता है। Filter हमारे पास होता है कि filter करके एक नया डाटा हमें बना देता है। लाइक हमारे पास अगर रजिस्टर्स हों, कंप्यूटर का अगर रिकॉर्ड की बात की जाए, हमारे पास अगर कुछ रिकॉर्ड हो कुछ स्टूडेंट्स के, हम लोग ये चेक करेंगे कि वो कौन कौन से ऐसे स्टूडेंट हैं जो पास आउट हुए हैं, जस्ट उनके नेम आ जाए या जिनकी पोजीशन आई है। हम लोग filter कर रहे हैं ना, किसकी बेस पे कर रहे हैं, कंडीशन की बेस पे, और वो, वो पोजीशन होल्डर्स स्टूडेंट्स जो हैं वो बाहर आ जाएंगे। हम लोग एक और एग्जांपल दे दूं, जिस तरह हमारे पास जो स्टूडेंट्स हैं, स्टूडेंट्स के हम लोगों ने एग्जाम का टाइम आ गया तो स्टूडेंट्स के हम लोग ने अटेंडेंस चेक करनी है। हम लोग ये चेक करेंगे कि जिसकी अटेंडेंस जो है 40 या 80% से कम है वो एग्जाम में नहीं अपीयर हो सकते, जिसकी ज़्यादा है जस्ट वही होंगे। तो ये भी हम लोगों ने filter किया तो हमारे पास क्या होगा कि वो उस कंप्लीट लिस्ट में से कुछ वैल्यू जब बाहर आ जाएंगी। लाइक जिस तरह हमारे पास मैं कुछ वैल्यू दी है, अगर मैं यहाँ पर कंडीशन एक लगा दूं कि जो 10 से बड़ी वैल्यू है वो बाहर आ जाए, तो 10 से बड़ी वैल्यू अभी तो सारी नज़र आ रही है। लाइक मैं कहता हूँ, अ, थर्टी, थर्टी से जो बड़ी वैल्यू है या छोटी वैल्यू, कंपैरिजन ऑपरेटर हम लोग जो है इसके अंदर यूज़ कर लेंगे, तो वो सारी की सारी वैल्यू जो है वो एक साइड पे आ जाएं। तो क्या होगा कि इनमें से निकल के सारी की सारी वैल्यू एक नया array बना लेगी। प्रोग्राम बनाते हैं फिर समझ आती है। डॉक्यूमेंट डॉट राइट और उसके बाद जो है जी, फिर यहाँ पर मैं लिखूंगा यहाँ पर बी आर, फिर उसके बाद बी आर, दो टैग लगा देता हूँ बी आर के, क्योंकि लाइन ब्रेक करेगा उसके अंदर काफ़ी गैप आ जाएगा। वेरिएबल लेता हूँ डी नेम का is equal to G dot filter, filter हमारे पास filter आ गया। अब मैं जो है यहाँ पर फंक्शन बना दूंगा। फंक्शन तो हम लोग ऑलरेडी बनाते हैं। मैं यहाँ पर न्यू, न्यू लिखूंगा, न्यू नहीं लिखूंगा बल्कि न्यू का कोई कीवर्ड है जो बाद में इशू करेगा। अब मैं यहाँ पर जो है एफ आई एल जो है न्यू फिल कर देता हूँ। मेरा जो ये फंक्शन का नेम होगा न्यू फिल। अब उसके बाद मैं यहाँ पर जो है डॉक्यूमेंट डॉट राइट, उसके बाद जस्ट मैं क्या करूँगा, न्यू अपने डी को कॉल कर दूंगा। ये मेरे पास जो है ये फंक्शन है मेरा। अब ये हो गया सारा कुछ। अब इसमें कुछ होगा नहीं, कंट्रोल एस सेव कर लेता हूँ, ओपन विद लाइव सर्वर अगर मैं कर लूँ तो मेरे पास जस्ट array की जो वैल्यूज़ हैं जस्ट वही शो होंगी। तो ये है मेरा Web Development का tutorial, जिसके अंदर HTML, CSS and JavaScript जो है वो मैंने सिखाई हुई है काफ़ी आसान तरीके से। आप लोग भी सीख सकते हैं, अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर कर सकते हैं। हम लोग आगे चलते हैं। ये हो गया, हमने न्यू फिल जो मैंने फंक्शन बनाया ना, अब इसका मैंने फंक्शन बनाना है। मैं यहाँ पर लिखूंगा function, uh, is equal to new fill, ये आ गया। अब मैं क्या करूँगा, ये तो हम लोग लास्ट लेक्चर में भी करते आए हैं कि हम लोग वैल्यू को रिटर्न करेंगे। वैल्यू को रिटर्न किया, मैं यहाँ पर जो है return, return z greater than and equal to, अब लाइक मैं यहाँ पर कह दूं कि मेरे पास जो 30, अब मैं इसके अंदर ये कमांड दिया है कि जो 30 से ज़्यादा वैल्यू है ना वो वैल्यू निकल के एक नया array बना दे मेरे पास। जस्ट ये किया मैंने और कुछ भी नहीं है, कंट्रोल एस सेव किया है और मैं जब यहाँ पे जाऊँगा तो मेरे पास ये एक नया array आ गया जो 30 से ज़्यादा वैल्यू होंगी। इसने मुझे बता दी सारी की सारी लिस्ट के अंदर से। अब मैं एक और एग्जांपल दे देता हूँ आपको, लाइक मैं अगर इसको कहूँ कि जो 4 से ज़्यादा वैल्यू है ना ऑलमोस्ट सारी ही आ जाएंगी, सारी की सारी आ गई। हम लोग एक काम करते हैं 25 दे देते हैं, 25, 25 से जो वैल्यू ज़्यादा है ना जस्ट वो वैल्यू मेरे पास आए, तो ये सारी की सारी वैल्यू 25 से ज़्यादा है। मैं कुछ और वैल्यू इसके अंदर और ऐड, और ऐड कर देता हूँ, लाइक 25 या 25 से कम ही दूंगा, मैं 20 कर देता हूँ, कंट्रोल एस सेव करूँगा, फिर भी हमारे पास कोई वैल्यू नहीं आई। मैं काम करता हूँ इसके अंदर लास्ट में जाकर ना 22 दे, देता हूँ, क्या इसको एक्सेप्ट करेगा? हाँ बिल्कुल करना तो चाहिए। हमारे पास जो है 22, हमारे पास जो है सारी की सारी उसने वैल्यू जो हमें दे दी, पर इसने 22 को एक्सेप्ट नहीं किया। अब इसको, इसको भी एक्सेप्ट करना चाहिए था। हमारे पास कंडीशन जो है ना, वो कंडीशन जो हमारे पास लगी है वो 25 से अबव की लगी है। पहले मैं ये समझा कि शायद मेरी 20 या 20 से कम की है, इस वजह से हमारे पास 22 नहीं आया। मैं अगर इसकी वैल्यू को इंक्रीज़ कर दूं, 25 से ज़्यादा बढ़ा कर 26 कर दूं, कंट्रोल एस सेव करूं, तो अब तो आ जाना चाहिए। हाँ अब ये आ गई वैल्यू 25, 35, 34। मैं काम करता हूँ इसको थोड़ा सा और इंक्रीज़ कर लेता हूँ, लाइक मैं 27 कर देता हूँ, कंट्रोल एस सेव करूँगा, तो 27 से जो जो वैल्यू होंगी वो सारी की सारी एक नई array के अंदर मेरी स्टोर हो जाएंगी। I hope so कि आपको filter की भी समझ आ गई होगी कि filter किस तरह से हम लोग जो है इसके अंदर यूज़ करते हैं। तो अपना ख्याल रखें, मुझे दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।